है दोस्तों, तो आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि किस तरह से आप कंप्यूटर के अंदर या फिर अपने लैपटॉप के अंदर हिडन फोल्डर क्रिएट करोगे।
सबसे आप पहले आप विंडो यहाँ पे डेस्कटॉप पे आ जाओगे और यहाँ पे कंट्रोल शिफ्ट और एन को प्रेस करोगे नया फोल्डर क्रिएट करने के लिए। और मैं अभी इसको यहाँ पे ले आता हूँ ताकि आपको आसानी से दिखाई दे सके। और अभी आप क्या करोगे, इसको रीनेम करोगे। रीनेम में ही सब कुछ छुपा है। आप यहाँ पे रीनेम करोगे, एल्ट को प्रेस करे रखना है और आप दबाओगे टू फाइव फाइव और एंटर मार दोगे, ठीक है। ये देखो बिना नाम का फोल्डर रेडी हो गया। इसके बाद आपको सिंपली क्या करना है, ऑप्शन में जाओगे, राइट क्लिक करके प्रॉपर्टीज में आओगे। प्रॉपर्टीज में आने के बाद आपको कस्टमाइजेशन में जाना है। कस्टमाइजेशन में जाके चेंज आइकन पे जाना है। यहाँ पे आपको दिख जाएगा एक ये वाला, ठीक है। ये आपको क्लिक करना है क्योंकि ये व्हाइट वाला है, यानी कि ट्रांसपेरेंट है और ये गायब हो चुका है, ठीक है।